नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. अगर नौकरी प्राप्ति में अड़चने आ रही हैं, नौकरी मिलने में समस्याएँ आ रही है, या फिर आप जितना पढ़े लिखे हो, आपकी योग्यता जितनी है उस हिसाब से आपको जॉब नहीं मिल पा रही है, तब क्या करें? शनिवार का दिन शनिदेव को समर्पित है और जीवन में हर तरह के कर्म और उसके फल से शनिदेव का सीधा संबंध होता है। ये तो हर कोई जानता है कि कर्म फलदाता है अगर कोई, तो वो है शनिदेव। अब व्यक्ति किस तरह के कर्म करेगा ये भी शनिदेव ही बताते हैं। अगर कुंडली में शनिदेव अनुकूल हो तो करियर में सफलता मिलती चली जाती है, आपकी मनचाही सफलता आपको मिलती है और किसी तरह की बाधा भी जीवन में नहीं आती, ना तो आपके रोजगार में और ना ही आपके व्यवसाय में। लेकिन अगर शनिदेव कुंडली में निगेटिव हो जाए तो रोजगार में और करियर में कदम कदम पर बाधाएँ आती है, समस्याएँ परेशान करती है। तो कुछ ऐसे उपाय जो शनिवार के दिन किए जाएँ तो नौकरी की हर समस्या को दूर किया जा सकता है। आज यही हम आपसे साझा करने वाले हैं। अगर आप को नौकरी मिलने में समस्या आ रही है, नौकरी नहीं मिल पा रही है, वैसे भी अभी का वक्त जो लॉकडाउन का वक्त है, कोरोना वायरस का वक्त चल रहा है, बहुत सारी जीवन में परेशानियां हैं, लेकिन आप चाहते हैं कि कम से कम एक जॉब तो मिल जाए कि किसी तरह से जीवन बेहतर हो सके, तब एक उपाय करें। शुक्रवार के दिन रात में काले चने पानी में भिगो लें। अब ये काला चना क्या होता है? देखिए, चना दो तरह का होता है, एक होता है काबुली चना, व्हाइट वाला बड़ा बड़ा, एक होता है ब्राउन चना जिसको हम काला चना भी कहते हैं, और ये शनिदेव से सीधा संबंध रखता है। अगर नौकरी मिलने में समस्या आ रही हो तो शनिवार के दिन केवल आप शुक्रवार की रात में काले चने को पानी में भिगोना है आपको, और शनिवार के दिन इस पानी से निकालिए। अब सरसों के तेल में पका लें, याद रखिए सरसों का तेल। इसमें आपको नमक मसाला वगैरह कुछ भी नहीं डालना है। अब शनिवार के दिन किसी भी पशु को इसको खिला दीजिए। ये प्रयोग आप तीन शनिवार लगातार करें। नौकरी में मिलने में अगर कोई परेशानी है, समस्या है तो दूर हो जाएगी, नौकरी मिलना आपके लिए आसान हो जाएगा। बहुत सरल, बहुत सिंपल उपाय है, आप जरूर कीजिए। अब दूसरी समस्या होती क्या है कि नौकरी तो है लेकिन जितनी आपकी योग्यता है उस हिसाब से नौकरी आपको नहीं मिल पा रही। अब आपने पढ़ाई लिखाई तो इंजीनियरिंग की कर ली, लेकिन पढ़ा रहे हैं ट्यूशन। अब योग्यता के अनुसार तो कुछ भी नहीं, अब बन गए टीचर। तमाम तरह की परेशानियां जीवन में आ जाती है।
ऐसे में क्या करेंगे? शनिवार के दिन शाम के समय एक कटोरी में सरसों का तेल लें। याद रखिएगा, स्टील की कटोरी में लें सरसों का तेल। अब अपने बाएं हाथ की मिडिल फिंगर यानी लेफ्ट हैंड की मध्यमा उंगली, बाएं हाथ की मिडिल फिंगर को आप उस तेल में डालिए और डालकर ओम सं शनैश्चराय नमः, ओम सं शनैश्चराय नमः इस मंत्र का 108 बार जप कीजिए। फिर उसी तेल में पीपल के वृक्ष के नीचे बाती डालकर रुई का दीपक जला दें। तो आपकी जो योग्यता है उसी अनुसार आपको नौकरी मिल जाएगा। ये उपाय भी आप तीन शनिवार लगातार कीजिएगा तो आपके लिए अच्छा रहेगा। तो शनिवार के दिन आप छोटे-छोटे उपाय करके जीवन में आ रही तमाम परेशानियों से मुक्ति पा सकते हैं। फिलहाल हम विदा लेंगे। हर हर महादेव। धन्यवाद।